Hello to everyone, this is doctor Manish, all India rank 548। तो मैं आज आपसे बात करने वाला हूँ how to manage your stress during the preparation of AIAPGET। तो जो आपको सभी को पता है कि एग्ज़ाम में सिक्स मंथ्स हैं, तो लेकिन आपको घबराना नहीं है, आपको तैयारी करते जाना है। और अगर आपको स्ट्रेस होता है तो मैं आपसे कुछ बातें शेयर करना चाहूँगा जिससे आपका स्ट्रेस I hope कुछ ना कुछ कम हो जाएगा। तो देखिए, स्ट्रेस मैनेजमेंट में क्या है कि कुछ लोगों को स्ट्रेस होता है क्या मेरा सिलेक्शन हो पाएगा या नहीं। तो इस मामले में आपको पॉजिटिव अप्रोच रखनी है कि आपको यकीन होना चाहिए कि मेरा सिलेक्शन होगा ही होगा। तो देखिए, किसके हाथ में सिलेक्शन है? सिलेक्शन आपके हाथ में है, बिल्कुल आपके हाथ में है। आपको ऐसे सोचना है कि सिलेक्शन मेरे हाथ में है और उसके लिए आपको मेहनत करनी है। इसके लिए मैं आपको बो-, बोलता हूँ, गुरु गोविंद सिंह जी का एक कोट है, निश्चय कर अपनी जीत करो, निश्चय कर अपनी जीत करो। आज से ही आप निश्चय कर लें कि मेरा रैंक पहले सौ में आ जाएगा या पहले दो सौ में आ जाएगा या पहले तीन सौ में आ जाएगा, और निश्चय करके अपनी जीत को पक्का करो दोस्तों, ठीक है। तो इससे आपका क्या होगा, सिलेक्शन हो जाएगा। वेरी वेरी सिंपल, मतलब the best way to predict your future is to create it, the best way your to predict your future is to create it. तो कैसे क्रिएट करोगे इस, इसको? दिन रात मेहनत कर, करके, ठीक है। मेहनत करो, एमसीक्यू प्रैक्टिस करो, सेटिंग नहीं हो रही तो बैठो, तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। और दूसरा क्या है कि कुछ बच्चे बोलते हैं कि यार मेरे को याद नहीं हो रहा, और मेरे जो साथ वाले बच्चे हैं वो थोड़ा सा पढ़ते हैं, उनको याद रहता है। देखिए भाई, ऐसा किसी के पास सुपर पावर्स नहीं होते, हर एक बंदे को बार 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 याद करना पड़ता है। और जो AIAPGT एक मेमोरी बेस्ड यानी कि स्मृति पर आधारित पेपर है, तो इसके लिए आपको बार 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 रटना पड़ेगा, बार बार रटना पड़ेगा। किसी को दो बार में याद हो जाएगा, किसी को तीन बार में। अंत, अंत में किसी भी बुक की इतनी मजाल नहीं कि तुम्हारी खोपड़ी में घुसे ना, ठीक है। तो क्या करना है तुम्हें, बुक उठानी है और उसको बार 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 रटते जाना है, ठीक है। जितनी बार रटोगे उतना ही तुम्हारा जो स्कोर है इम्प्रूव करेगा, ठीक है। कई लोगों को जो रहता है कि यार कि यार मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, होगा या नहीं होगा, ये, ये जो मतलब एक डाउट है वही उनको खाता रहता है अंदर। तो देखिए भाई, इसके लिए एक स्पिरिचुअल होना पड़ेगा। तो इसके लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि स्पिरिचुअल हो जाओ, स्पिरिचुअलिटी में बिलीव करो। और भगव-, भगवत गीता का एक श्लोक है कि देखिए, जो कर्म है यानी कि जो मेहनत है वो आपके हाथ में है, लेकिन जो फल है वो भगवान, भगवान के हाथ में है, ठीक है। आपके हाथ में सिर्फ मेहनत है, आपके हाथ में फल नहीं है, ठीक है।
आप मेहनत करते रहो, निश्चय करो कि मैं इतनी मेहनत कर लूँगा और फल आपको ज़रूर मिलेगा। भगवान हमेशा हमेशा भगवान उसी को फ्रूट देता है भाई जो मेहनत करता है, ठीक है। अगर आप मेहनत करते हो तो आपको ज़रूर फ्रूट मिलेगा ही मिलेगा। और क्या है कि आपको क्या करना है, M C Q maximum maximum M C Q practice करते जाना है, रीडिंग करनी है, ठीक है, नर्वस नहीं होना है। तो इसी दौरान आपको एक छोटी सी मेरी तरफ से एक टिप है कि अगर आप एक तो सोने और जागने का टाइम, सोने और जागने का टाइम फिक्स कर लो, सोने और जागने का टाइम फिक्स कर लो। मैं बार बार बोलता हूँ कि सोने और जागने का टाइम कम से कम फिक्स रखो। इससे आपको पता चलता रहेगा कि यार मेरे पास इतने घंटे अभी पड़े हैं, ठीक है। नहीं तो क्या होगा, आप वो बोलोगे, खुद से ही बोलोगे यार कि हाँ चलो कोई बात नहीं यार, सात बजे पढ़ाई शुरू करूँगा क्योंकि आज मैं नाइट में पढ़ूंगा, आज मैं दिन में पढ़ूंगा। तो इससे क्या होगा, ना तो आप दिन में पढ़ोगे ना रात में पढ़ोगे, तो पूरा का पूरा आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा और आपको आदत भी नहीं लग पाएगी पढ़ाई की। तो कम से कम एक छोटा सा काम करो कि सोने और जागने का टाइम फिक्स कर लो, सोने और जागने का टाइम फिक्स कर लो। और दू, दूसरा काम क्या है, आहार, निद्रा और ब्रह्मचर्य। आहार, निद्रा और ब्रह्मचर्य। अपना आहार रखो बिल्कुल पौष्टिक, बिल्कुल पौष्टिक आहार रखो, बिल्कुल पौष्टिक आहार, ठीक है। और निद्रा, निद्रा पे क्या करो, निद्रा पर कंट्रोल करो। देखिए निद्रा पर कंट्रोल करो, निद्रा पर कंट्रोल कैसे करोगे आप, बिल्कुल पाँच बजे उठ जाओगे और ग्यारह बजे सो जाओगे, पाँच बजे उठ जाओगे और शाम को ग्यारह बजे सो जाओगे। अभी गर्मियाँ आएंगी तो बीच में भी अगर आप एक घंटा सो जाओगे कोई बुरा बा, बुरी बात नहीं है, फिर भी आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम होगा। बिल्कुल कूल एंड काम रह के, बिल्कुल कूल एंड काम रह के अपनी तैयारी करते रहिए, ठीक है। आपका सिलेक्शन होना निश्चित है, बस आप मेहनत करते रहिए, ठीक है। स्ट्रेस तो बिल्कुल मत लें, बिल्कुल मत लें, क्योंकि फल जो है हमेशा ईश्वर के हाथ में रहता है और जो मेहनत होती है वो आपके हाथ में रहती है। तो I think आपके ये मेरी बातें कुछ काम आई होंगी। तो बने रहिए दोस्तों Ayurvedic Classroom में। मैं हूं डॉक्टर मनीष और बने रहिए Ayurvedic Classroom के साथ।